आदाब दोस्तों, मैं हूँ Shahzad Alam Barni, आप देख रहे हैं The Barni Show. आज हम अपने शो में जो मुद्दा लेकर के आए वो मुद्दा है मोदी जी द्वारा राहत पैकेज की घोषणा और उसकी सच्चाई, उसकी हकीकत क्या है, इस पैकेज की हकीकत। क्योंकि आज मोदी जी ने राष्ट्र के नाम एक संबोधन किया, उस संबोधन में लॉकडाउन फोर की भी घोषणा हो गई एक तरह से, जिसमें कहा गया कि 17 मई के बाद यानी कि 18 मई से पहले पहले लॉकडाउन फोर के नियम जो है आप तक पहुँच जाएँगे, नए रंग रूप का होगा लॉकडाउन फोर। लेकिन उसके साथ साथ मोदी जी ने 20 लाख करोड़ के राहत पैकेज की घोषणा की। सवाल ये बनता है कि 20 लाख करोड़ सुनने में ऐसा लगता है जैसे कितना बड़ा पैकेज है। कभी आपने सोचा है 20 लाख करोड़ में कितने जीरो आएँगे? ये एक आमतौर पर सवाल हो जाता है। संबित पात्रा से भी ये सवाल पूछा गया था कि 5 ट्रिलियन में कितने जीरो आए, तो वो जो बता नहीं पाए थे, लेकिन आज वही सवाल फिर से है कि 20 लाख करोड़ में कितने जीरो आ जाएँगे। दरअसल 20 लाख करोड़ में 13 जीरो आएँगे, यानी कि आप गिनते गिनते थक जाएँगे, इतना रुपया होता है 20 लाख करोड़। लेकिन सवाल ये बनता है कि मोदी जी ने अनाउंस तो कर दिया, घोषणा तो कर दी, लेकिन ये आएगा कहाँ से? इस पर हम चर्चा करेंगे कि आखिर ये पैसा आएगा कहाँ से और क्या वाकई में ये मिलने वाला भी है या सिर्फ ये भी एक जुमला बन करके रह जाएगा जैसे कि 15 लाख मिलने वाले थे। इसी पर हम चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको सुनाते हैं कि मोदी जी ने जो घोषणा की थी, पहले आप उसको सुनिए एक बार।
कोरोना संकट का सामना करते हुए नए संकल्प के साथ मैं आज एक विशेष आर्थिक पैकेज की घोषणा कर रहा हूँ। ये आर्थिक पैकेज आत्मनिर्भर भारत अभियान, आत्मनिर्भर भारत अभियान की अहम कड़ी के तौर पर काम करेगा। 20 लाख करोड़ रुपए का है, 20 लाख करोड़ रुपए का है। ये पैकेज भारत की जीडीपी का करीब करीब 10 प्रतिशत है।
तो ये थे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, जिन्होंने ये ऐलान किया कि देश को राहत पैकेज की ज़रूरत है, इसलिए देश की जीडीपी का करीब करीब 10% हिस्सा यानी कि 20 लाख करोड़ रुपए का राहत पैकेज देश को दिया जाएगा। इसमें जो ये पूरा भाषण था, जब ये तो हमने एक क्लिप आपको सिर्फ दिखाई, इस पूरे भाषण में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तीन चार चीज़ों की ज़रूर बात की, जिसमें एक था आत्मनिर्भर भारत, यानी कि आप स्वदेशी अपनाएँ, स्वदेशी चीज़ें खरीदें, स्वदेशी चीज़ें बनाएँ। उसी के साथ जब ये पैकेज की घोषणा की जा रही थी तो उसमें चार चीज़ों का जिक्र खासतौर से किया गया और वो चार चीज़ें थीं जिसकी बात की गई थी। उसमें लॉ था, उसमें लैंड था, उसमें लेबर था और दूसरा था लिक्विडिटी।
लिक्विडिटी पे हम बात करेंगे कि आखिर ये लिक्विडिटी होती क्या है, क्योंकि इसी का पूरा एक खेल है। 20 लाख करोड़ रुपए का जो खेल है वो इसी पे डिपेंडेंट है। लोगों को शायद ये लग रहा होगा कि ये 20 लाख करोड़ रुपए जनता में बांटे जाएंगे, शायद छोटे व्यापारियों को डायरेक्टली दिए जाएंगे, शायद जिन लोगों की सैलरी रुक गई है उनको दिए जाएंगे, या फिर मजदूरों की हो सकता है ट्रेन का किराया भी इसी से भरा जाए, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। आपको हम बताते हैं दरअसल क्या है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि ये जो लमसम अमाउंट होगा, जो 20 लाख करोड़ रुपए के करीब बैठेगा राहत पैकेज, इसमें पुराने जो पैकेजेस लाए गए हैं, जो आरबीआई ने जो घोषणाएं की हैं वो भी इसमें शामिल होंगी। अब सवाल ये बनता है कि आरबीआई ने क्या घोषणाएं की हैं। दरअसल लिक्विडिटी का जो खेल होता है वो होता है कि आरबीआई की तरफ से बाकी बैंक्स को एक पैसा दिया जाता है कि लोन देने के लिए आपको जो है पैसा दिया जा रहा है। अभी तक आरबीआई जो है वो 8 लाख करोड़ रुपया अलग-अलग बैंकों को दे चुका है लोन देने के लिए। इसका मतलब कि आप 20 लाख करोड़ में से 8 लाख करोड़ तो आप फौरन तुरंत हटा दीजिए, बचे कितने? 12 लाख करोड़। 12 लाख करोड़ में से एक लाख सत्तर हजार करोड़ का पैकेज पहले ही निर्मला सीतारमन अनाउंस कर चुकी हैं, जिनमें बाकी भी जो उनकी पुरानी सेवाएं थीं, जो पुरानी योजनाएं थीं, जैसे प्रधानमंत्री किसान सम्मान योजना थी, बेरोजगार कल्याण सो योजना थी, उनके तहत जो किसानों के खातों में पैसे दिए गए, उज्ज्वला योजना के पैसे भी उसी में जोड़ दिए गए, तो करीब करीब 2 लाख करोड़ रुपए आप वो हटा दीजिए, बचे कितने? 10 लाख करोड़। अभी आगे भी ये कहा जा रहा है कि सरकार जो है आरबीआई से 5 लाख करोड़ रुपए का लिक्विडिटी और बढ़ाने की बात कर रही है, यानी कि बैंकों को और पैसा दिया जाएगा ताकि बैंक लोन दे सकें। तो 5 लाख करोड़ और हटा दिए, बचे कितने? 5 लाख करोड़। अब टोटल मिलाकर के 5 लाख करोड़ बचता है। उसमें से जो मनरेगा के मजदूरों को स्पेशल पैकेजेस दिए जा रहे हैं वो भी उसमें शामिल होंगे, जो आने वाले समय में जो पैकेजेस बनेंगे वो भी उसमें शामिल होंगे। तो ले दे करके बचता कुछ नहीं है, कुल मिलाकर के आपको एक जुमला मिला है 20 लाख करोड़ रुपए का। लेकिन हमारे देश की जो गोदी मीडिया है ना, वो आपको ऐसे दिखा रही है जैसे कि ट्रेन में जो मजदूर जा रहे हैं उनका किराया सरकार भर देगी, उनको खाने को मिल जाएगा। लघु उद्योग में करीब करीब 11 करोड़ लोग काम करते हैं, 11 करोड़ मजदूरों को क्या सरकार तनख्वाह देगी? ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। सवाल ये बनता है कि ये 20 लाख करोड़ का अनाउंसमेंट इस तरीके से किया गया कि आपको ऐसा लगेगा जैसे कि शायद पूरे देश की दिशा दशा सब कुछ बदलने वाला है। एक और बड़ा सवाल, जो आत्मनिर्भर होने की बात की, मतलब स्वदेशी की जो बात की है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, उसमें कहीं पर भी अपने पुराने प्रोजेक्ट मेक इन इंडिया का जिक्र नहीं किया, क्योंकि मेक इन इंडिया की वजह से अभी तक देश को हजारों करोड़ रुपए का नुकसान हो चुका है। लेकिन उसकी बात कहीं नहीं की। अब एक नया कैंपेन नए नाम से लाया गया जिसको आत्मनिर्भर भारत कहा गया और उसी को IT cell ने ट्रेंड भी करा दिया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जैसे ही आत्मनिर्भर भारत का नाम लिया, वैसे ही सोशल मीडिया पर वो ट्रेंड होने लगा। खाली ट्रेंड होने से क्या देश की तस्वीर बदल सकती है? तो ये था 20 लाख करोड़ की सच्चाई के 20 लाख करोड़ रुपया आखिर जाएगा कहाँ? अब सवाल ये बनता है कि बैंकों को जो मिल जाएगा, आठ लाख करोड़ पहले मिल चुका है, पाँच लाख करोड़ और मिलेगा। हालांकि पिछले दिनों प्रधानमंत्री जी की सरकार ने अभी जो है अड़सठ हज़ार करोड़ रुपए बड़े-बड़े उद्योगपतियों के माफ़ किए, जिसमें नीरव मोदी भी थे, जिसमें मेहुल चौकसी भी थे, जिसमें विजय माल्या भी थे, जिसमें पतंजलि बाबा रामदेव की भी एक कंपनी का नाम था। लेकिन बहरहाल छोटे मजदूरों को अब लोन कैसे मिलेगा, ये अपने आप में बड़ा सवाल होगा, क्योंकि मजदूर छोटा होता है तो सवाल बड़ा हो जाता है। बहरहाल तो यह है 20 लाख करोड़ की ये कहानी। आपको ये एपिसोड कैसा लगा ये ज़रूर बताएं। वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स है, उस कमेंट बॉक्स में जाएं, जाकर के अपनी राय में ज़रूर बताएं। आज के इस एपिसोड में इतना ही। हमारी आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और आप हमें सोशल मीडिया पर यानी कि इंस्टा, Twitter और Facebook पर फॉलो करने के लिए वीडियो के नीचे जो लिंक्स दिए हुए हैं उन लिंक्स पर जाकर के आप हमें सोशल मीडिया पर फॉलो कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।